नमस्कार दोस्तों, U Academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं अंकित बिंजवा आप सभी का स्वागत करता हूं। हम यहां पर कवर करने वाले हैं भूगोल। हमारा सेक्शन होगा किसका? भूगोल का। भूगोल हम यहां पर कवर करने वाले हैं। भूगोल का हम पूरा सेशन पॉइंट ए से लेकर जेड तक हम पूरा सेशन यहां पर कवर करेंगे, जिसमें मैं आपको थोड़ी सी सिनेरियो बता देता हूं कि भूगोल में हम किस सिनेरियो के बेस पर आगे की तरफ बढ़ने वाले हैं। तो हम भूगोल में जो देखने वाले हैं, भूगोल वाला जो हमारा सेक्शन चलेगा, भूगोल वाले सेक्शन में हम इसको दो मेजर पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं। सबसे पहले दो मेजर पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं, देन हम इसको आगे जाकर फिर सब पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे। तो सबसे पहले हमारा जो भूगोल चलेगा तो वो चलेगा भारत का भूगोल। भारत का भूगोल, भारत के भूगोल को हम कौन सा कवर करने वाले? भौतिक। भारत का जो भूगोल कवर करेंगे वो कौन सा भूगोल कवर करेंगे? भौतिक भूगोल को हम यहां पर कवर करेंगे। ठीक है, आगे की बात करें तो दूसरा महत्वपूर्ण हिस्सा हो जाएगा कि भारत, भारत का, है ना, भारत का जो भूगोल होगा, भारत का भूगोल कौन सा होगा? अब आर्थिक, आर्थिक, सामाजिक, ठीक है, जननांकीय, ये भूगोल हम कवर करेंगे। उसके अलावा इसी के साथ में हम दूसरे हिस्से में भी देख लेंगे क्या, वनस्पति, वनस्पति, मृदा। उसके अलावा भी बहुत सारे छोटे-छोटे हिस्से इसमें से निकलकर आएंगे, लेकिन हमारा महत्वपूर्ण हिस्सा यही होगा भारत के भूगोल में। सबसे महत्वपूर्ण हिस्से की बात करें तो ये है, अभी तक एग्जाम्स में देखा गया है, जितनी भी एग्जाम्स की बात करें भूगोल में जो प्रश्न बनते हैं वो भारत के भूगोल से डायरेक्ट बनते हैं, क्योंकि ये जो हिस्सा होता है, ये जो हिस्सा होता है वो पूरी तरीके से एकदम स्टैटिक होता है, इसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है। जैसे हिमालय है तो हिमालय की ऊंचाई में कोई परिवर्तन हो रहा है, नदियों की लंबाई में कोई परिवर्तन हो रहा है, नहीं हो रहा है। उसमें सिर्फ हमको करंट देखना होता है कि हम करंट को कैसे डिस्कस करेंगे, हम करंट को कैसे लेकर आएंगे वहां पर, और करंट इन टॉपिक से कैसे रिलेट होगा। दूसरा हिस्सा होता है जिससे अभी वर्तमान में बहुत अच्छे क्वेश्चन बन रहे हैं, है ना, भारत के भूगोल में आर्थिक भूगोल से। जैसे आर्थिक भूगोल में हम बात करें, अभी हाल ही में देखा गया मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के एग्जाम में, वहां पर बहुत अच्छे आर्थिक भूगोल से क्वेश्चन पूछे गए। आर्थिक भूगोल मतलब वहां पर हम, अ, खनिज, खनिज संपदा के बारे में, वन संपदा के बारे में बात करें, ऊर्जा संसाधनों के बात, बारे में बात करें, इन सभी से बहुत अच्छे क्वेश्चन बनकर आए। ठीक है, सामाजिक भूगोल के हम बारे में हम बात करें तो हमारी जनजातियां कौन-कौन से क्षेत्र में किस प्रकार की जनजातियां भारत में रहती है। उसके अलावा हम बात करें कि हमारी जननांकीय स्थिति क्या, क्या है, ठीक है, उसके बारे में जनसंख्या, ठीक है, तो जो जनगणना नहीं हुई है उसके आधार पर बात करते हैं। ठीक है, मृदा हो गई, वन हो गए, है ना, मृ-, मृदा हो गई, वन हो गई, उन संपत्तियों के बारे में भी हम यहाँ पर पूरी तरीके से बात करते हैं। ठीक है, तो ये दो मेजर पार्ट को हमको कवर करना है। ये हिस्सा जो है ये बहुत बड़ा हिस्सा होगा, है ना, लेकिन ये कैसा है, स्टैटिक, ये आपको बहुत सारा याद रखना पड़ेगा, लेकिन इसमें सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा कौन सा है, इसमें आते कॉन्सेप्ट, है ना, कॉन्सेप्ट इसके अंदर आते हैं और कॉन्सेप्ट के बेस पर सब चीजों को याद रखा जा सकता है। सबसे महत्वपूर्ण यही है कि हम कॉन्सेप्ट लगाएंगे तो उन चीजों को याद रख लेंगे। हिमालय की उत्पत्ति कैसे हुई, मैदानों की उत्पत्ति कैसे हुई, अन्य चीजों की उत्पत्ति कैसे होती है, सभी को हम यहाँ पर याद रख लेंगे। अब यहाँ पर जो हिस्सा आता है ये क्या है, ये हमेशा चेंज होता रहता है, चीजें हमेशा चेंज होती रहती है कि किस क्षेत्र में कितना खनिज उत्पादन हो रहा है, सामाजिक स्थिति क्या है वहाँ की, ठीक है, वहाँ से कौन सी जातियों में जातियों में विवाद चल रहा है, जैसे मणिपुर वाला विवाद हो गया तो सामाजिक क्षेत्र में वहाँ से आता है। जनसांख्यिकी का डाटा चेंज होता रहता है, इस बार जनगणना नहीं हुई तो हम 2011 की जनगणना के परिप्रेक्ष्य में बात करेंगे और बाकी इसको हम करंट के परिप्रेक्ष्य में देखेंगे कि भारत में जन्म दर, मृत्यु दर, बाकी सब कैसी चल रही है। आगे बात करें वनस्पति और मृदा, तो ये जलवायु परिवर्तन का ही एक हिस्सा होगा, ठीक है। अब इसमें एक और हिस्सा निकल के आता है, ठीक है, ये तो हमने भौतिक भूगोल की बात करी, अब निकल के आता है जलवायु, जलवायु, ठीक है। तो जलवायु हम देखने वाले भारत, भारत की जलवायु भी हम पूरी तरीके से देखेंगे और विश्व की जलवायु के बारे में भी हम बात करेंगे कि विश्व की जलवायु से कंपेयर करके भारत की जलवायु कहां पर किस प्रकार की है। दोनों परिप्रेक्ष्य में हम यहाँ पर पूरी तरीके से बात करेंगे और दोनों ही हिस्सों को एक समान रूप से चलाएंगे। सबसे महत्वपूर्ण दो हिस्से हमको दिखाई दे रहे हैं। अभी जो प्रश्न बन रहे हैं वो इन दोनों क्षेत्रों से ज्यादातर बन रहे हैं, जलवायु वाले क्षेत्र से आपके क्वेश्चन देखने को मिलते हैं निरंतरता से, ठीक है। जैसे यदि अप्रोक्सीमेटली हम यदि बात करें 10 क्वेश्चन यदि बन रहे हैं तो 10 क्वेश्चन में से 5 क्वेश्चन यहां से, फिर इधर से क्वेश्चन 3 आ जाएंगे और इधर से क्वेश्चन लगभग 2 आ जाएंगे। तो हम यहाँ पर मानचित्र भी करेंगे, है ना। इसी के अंतर्गत क्या आ जाएगा, जो हम विश्व के बारे में देखने वाले हैं, जलवायु भी है, तो एक छोटा सा पोर्शन और निकल कर आता है कार्टोग्राफी या फिर मानचित्रण। मानचित्रण भी हम इसके साथ में जोड़ेंगे जिससे बहुत सारे क्वेश्चन निकल कर आते हैं। तो शुरुआत हम करेंगे भारत के मानचित्रण से। शुरुआत हम कहां से करेंगे, भारत से, क्योंकि हमारे लिए महत्वपूर्ण भारत ही है। उसके बाद विश्व की तरफ चलेंगे, पहले भारत और फिर विश्व का मानचित्रण हम यहां पर देखेंगे। तो इस आधार पर हम पूरी तरीके से चलने वाले हैं, ठीक है। तो फिर आगे की बात कर लेते हैं। देखिए अब हम बात करें भौतिक भूगोल की, हम बात कर लेते हैं कहां किसकी, हमारे भौतिक भूगोल की बात करते हैं। भौतिक भूगोल, भौतिक भूगोल। अब जो भौतिक भूगोल है, भौतिक भूगोल से शुरुआत करें। भौतिक भूगोल में जो हमारे हिस्से निकल कर आते हैं, तो सबसे पहले हम देखते हैं प्राचीन काल में, प्राचीन काल में भूगोल। सभी टॉपिक को हम यहां पर अच्छे से समझने वाले हैं, ठीक है। फिर उसके बाद भौगोलिक वर्गीकरण, भौगोलिक वर्गीकरण, भौगोलिक वर्गीकरण को देखेंगे। भौगोलिक वर्गीकरण मतलब हमारे पर्वत, पर्वत, नदी, पठार, पठार, मैदान, सभी के बारे में हम यहाँ पर देखने वाले हैं। उसके अलावा भी अन्य चीजें, द्वीप हो गए, द्वीप हो गए, तटीय मैदान हो गए, तटीय, तटीय क्षेत्र हो गए, द्वीप हो गए, सभी को हम यहाँ पर क्या करेंगे, कवर करेंगे भौगोलिक वर्गीकरण के साथ में। भौगोलिक वर्गीकरण के साथ में उत्पत्ति, ठीक है, निर्माण प्रक्रिया, ठीक है, उत्पत्ति और निर्माण प्रक्रिया को भी हम यहाँ पर पैरेलली इन्हीं के साथ में देखते हुए चलेंगे। ठीक है, तो भौतिक भूगोल में हम ये देखने वाले हैं। तो शुरुआत में आज हम जो बात करें किसकी, प्राचीन भारत में भूगोल। प्राचीन भारत में भूगोल की बात करेंगे कि प्राचीन भारत में भौगोलिक स्थितियां क्या हुआ करती थी। ठीक है, फिर उसके बाद हमको थोड़ा नॉलेज मिलेगा तो फिर कैसे हम इस भूगोल तक पहुंचे, ये भौतिक स्थितियां हमको कैसे मिली। फिर उसके बाद देखेंगे उत्पत्ति और निर्माण के बारे में कि उत्पत्ति और निर्माण इन सब चीजों का कैसे हुआ। ठीक है, उसके पहले मैं आप लोगों को कुछ और चीजें बताना चाह रहा हूं कि सबसे पहले, सबसे पहला काम आपका यह होना चाहिए कि जितने भी टॉपिक है उसको सिलेबस वाइज आप देख लें, सिलेबस वाइज देख लें, सिलेबस वाइज आप पढ़ना शुरू करें कि छोटा मोटा टॉपिक कहां से सिलेबस पे कैसे आ रहा है। दूसरी चीज ये हो जाती है कि आपको पैरेलली जैसे जैसे मैं पढ़ाता चल रहा हूं उन टॉपिक को वैसे ही कवर करते चलना है। जैसे मैंने प्राचीन भारत में इतिहास बताया, उसी को रिवाइज करके प्लस उसके क्वेश्चंस निकाल के आपको स्टडी कर लेना है। मैं भी यहाँ पर आपको क्वेश्चंस बताता रहूंगा, मैं भी यहाँ पर आपको थ्री मार्कर के कुछ क्वेश्चन, फाइव मार्कर के जो आपके एग्जाम्स में आते हैं, फिर प्लस प्री में जो एग्जाम में आते हैं क्वेश्चन, उनको मैं डील करता चलूंगा निरंतर। ठीक है, मैं क्वेश्चंस बताते चलूंगा कि यहाँ छोटे क्वेश्चन कैसे बन रहे हैं, बड़े क्वेश्चन कैसे बन रहे हैं। तो हम यहाँ मेंस का पूरा पोर्शन कवर करेंगे। ठीक है, यदि आप मेंस पूरा कवर करते हैं, मुख्य परीक्षा कवर करते हैं, तो आपका प्री भी उसी में कवर हो जाता है। ठीक है, प्री भी उसी में कवर हो जाता है। लेकिन कुछ परीक्षाओं में प्री सबसे महत्वपूर्ण होता है, तो हम अल्टीमेटली प्री को ही स्टडी कर रहे हैं। प्री कम मेंस जैसे हम क्लास यहाँ पर देख रहे हैं, जिसमें फैक्चुअल चीजें भी मैं आपको एकदम बोर्ड पर बता दूंगा और मेंस की चीजें भी आपको बोर्ड पर एकदम चलती हुई दिखाई देगी। ऐसे ही ब्लैंक बोर्ड पर हम बहुत सारी चीजें समझेंगे और बाकी जो हमारा स्टैटिक डाटा होगा उसको मैं डायरेक्ट डायरेक्ट आपको स्लाइड के माध्यम से बताता चलूंगा। <clears throat> ठीक है, तो आज का हमारा जो सेशन शुरू होगा प्राचीन काल में भूगोल। तो पहला टॉपिक हमारा शुरू हो रहा है, है ना, ज्यादा बड़ा नहीं है, हम इसको संक्षेप में समझेंगे। प्राचीन काल में भूगोल, यदि प्राचीन काल के भूगोल की बात की जाए तो प्राचीन काल में जो भूगोल की स्थितियां होती थी तो हमको दो साक्ष्य हमको प्राप्त होते है ना। प्राचीन काल के भूगोल के बारे में यदि हमको जानकारी चाहिए तो दो साक्ष्य हमको प्राप्त होते हैं। तो पहला साक्ष्य हमको मिलता है क्या, हमारे ग्रंथों से, ग्रंथों से, ठीक है। ग्रंथों में यदि हम बात करें तो ग्रंथों में कौन-कौन से आते हैं, ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद, ठीक है, और अन्य वैदिक रचनाएं, अन्य वैदिक रचनाएं। ये रचनाएं भी क्या करती है, हमें भूगोल के बारे में जानकारी देती है। भूगोल के बारे में जानकारी मतलब वो ही बताती है कि भौगोलिक स्थितियां कौन सी कहां पर थी, कैसे भूगोल चल रहा था, ठीक है। उन, उन्हें भी पहले याद था, उन्होंने भी देखा हुआ है ज्वालामुखी उद्गार, उन्होंने ही देखा हुआ है भूकंप या भूचाल जिसको बोला जाता था उस समय, ठीक है। उन्होंने ही पर्वतों के निर्माण की प्रक्रिया, पर्वतों का टूटना, पर्वतों का बनना, नदियों का बहना, नदियों की उत्पत्ति, इन सब चीज़ों के बारे में उन्होंने भी देखा है। इसलिए उन्होंने इनका वर्णन अपने सूत्रों में करा हुआ है। जितने भी सूक्त प्रदर्शित किए गए किसमें, ग्रंथों में, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, है ना, और अन्य वेदों में, है ना, अन्य वेद जितने हमको दिखते हैं, वेद हो गए, पुराण हो गए, वेद पुराण जिन जितनी भी रचनाएं हो, हो गई, उसके अलावा रामायण, रामायण, महाभारत, इन सभी में हमको क्या मिलती है, जानकारी मिलती है। किस चीज़ के बारे में जानकारी मिलती है, हमारे भौतिक प्रदेशों के बारे में और हमारी पृथ्वी की उत्पत्ति के बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है। दूसरे हिस्से के बारे में बात करें तो हमारा पॉइंट बी निकल कर आता है, जो क्या है हमारा पुरातात्विक साक्ष्य, पुरातात्विक साक्ष्य। अब पुरातात्विक साक्ष्य जो हमको मिल रहे हैं, ठीक है, पुरातात्विक साक्ष्य मतलब हमें जो चीजें मिली टूटी फूटी, है ना, हमें जो टूटी फूटी चीजें मिली, जैसे बर्तन मिले, मृदभांड मिले, फिर हमको, अ, किसी जगह पर कुछ, अ, ऐसे दरवाजे मिले, है ना, या फिर कुछ मीनार मिली, उनके ऊपर कुछ अवशेष बने हुए थे। सिंपल सी बात करें, कोई दीवार है या कोई मीनार है या कोई दरवाजा है और उसके ऊपर कुछ ऐसी आकृति बनी हुई है, तो अल्टीमेटली आप उससे समझेंगे क्या, यह आकृति क्या चीज़ को प्रदर्शित करती है, यह आकृति क्या चीज़ को प्रदर्शित करती है, ठीक है। यह बताती है सूर्य के बारे में, यह बताती है चंद्रमा के बारे में, ठीक है। फिर ये बताती है किसके, वनस्पति के बारे में, है ना, जीवन की उत्पत्ति के बारे में, जीव जंतुओं के बारे में बताती है, ठीक है। उसके अलावा कुछ इमेजेस ऐसी भी मिलती है हमको जिसमें एक सूर्य है और सूर्य क्या है, कुछ ढका हुआ है, जिससे हमको आगे जाकर बहुत सारी और भी जानकारी मिलती है। क्या हमको ग्रहण के बारे में भी जानकारी मिलती है, ठीक है। तो पुरातात्विक साक्ष्य भी हमको बताते हैं, ग्रंथ भी हमको बताते हैं, और सभी चीजें हमको यहाँ पर क्या करती है, भूगोल के बारे में जानकारी प्रदान करती है, ठीक है। तो सबसे महत्वपूर्ण चीजें क्या है, ग्रंथ। तो ग्रंथों से ही हमारा क्या चालू होता है, भूगोल चालू होता है। ग्रंथों से ही हमको भू-, हमारा भूगोल चालू होता है। तो हम सबसे पहले देख लेते हैं कि हमें कहाँ से नॉलेज मिल रहा है, किस किस चीज़ का नॉलेज मिल रहा है। तो सबसे पहली स्थिति हमारे सामने आ जाती है कि उन्हें कुछ निष्कर्ष निकले। हमने जो पुराण पढ़े उसमें से कुछ, कुछ निष्कर्ष हमारे सामने आए। जो निष्कर्ष सामने आए उन निष्कर्षों को हम यहाँ पर देखते हैं तो सबसे पहले हमको दिखाई देता है कि उन्हें सबसे पहले किसका, सौर मंडल का ज्ञान था। उन्हें प्राथमिक रूप से किसका, सौर मंडल का ज्ञान था, ठीक है। सौर मंडल के ज्ञान के बारे में बात करें तो ऋग्वेद में भी इसके बारे में बताया हुआ है। ऋग्वेद के कुछ मंडलों में, है ना, कुछ ऋचाएं जो लिखी हुई है, है ना, और उसके अंदर जो सूक्त दिए हुए हैं उसमें भी बताया हुआ है, ठीक है। और यजुर्वेद, यजुर्वेद में भी कुछ ऋचाएं ऐसी लिखी हुई है जिससे हमको जानकारी मिलती है किसके बारे में, हमारी पृथ्वी पर जो ग्रह थे, पृथ्वी के साथ में अन्य ग्रह थे, उनके बारे में हमको निरंतर जानकारी मिलती है। ऋग्वेद में भी बताया है, यजुर्वेद में भी बताया है, ठीक है। और वैदिक रचना, वैदिक रचना, ठीक है, जो वैदिक रचनाएं की गई वो वैदिक रचनाएं भी हमें प्रदर्शित करती है कि सौर मंडल का ज्ञान उस समय क्या था, मानव को था। मानव उस समय सौर मंडल का ज्ञान था, ठीक है। सौर मंडल में यदि बात करें तो सूर्य, सूर्य, चंद्रमा, नक्षत्र, सूर्य, चंद्रमा, नक्षत्र, ठीक है, और अन्य ग्रह, है ना, अन्य ग्रहों के बारे में भी जानकारी उन्हें थी, ठीक है। अब इन सब की जानकारी थी तो इनमें से कुछ चीजें निकल कर आती है जो विशेष रूप से है, इनमें से निकल कर आती कुछ चीजें विशेष रूप से। यदि सूर्य है तो उन्हें दिन रात के बारे में पता था, दिन और रात के बारे में पता था कि या तो पृथ्वी घूम रही है या तो सूर्य चक्कर लगा रहा है, जिससे क्या हो रहा है, दिन और रात की घटनाएं घटित हो रही है। तो दिन रात के बारे में पता था। सूर्य चंद्रमा की स्थिति यदि आप देखें तो उनसे आपको क्या ग्रहण के बारे में पता चलता है कि वो ग्रहण के बारे में भी जानते हैं। सूर्य चंद्रमा की स्थिति के हिसाब से वो क्या बताते हैं, ऋतुओं का परिवर्तन, ऋतुएं भी उन्हें पता थी कि ऋतुओं का परिवर्तन होता है और ऋतुओं के बारे में भी उन्होंने बहुत सारी जानकारी यहाँ पर प्रदान की, ठीक है। अब ग्रह नक्षत्रों के बारे में, ठीक, उसके अलावा, उसके अलावा उन्हें और भी चीजें पता थी, जैसे विषुव, ठीक है, <clears throat> बात करें हम किसकी, विषुव या फिर इक्वेटोरियल डे, विषुव को क्या बोलते हैं? इक्वेटोरियल डे, मतलब जब सूर्य भूमध्य रेखा पर होता है, जब सूर्य भूमध्य रेखा पर सीधा चमकता है तो उन्होंने उसको क्या बताया हुआ है कि ये विषुव की स्थिति है, जिस समय सूर्य क्या होता है, भूमध्य रेखा पर होता है, ठीक है। फिर उसके बाद जब ये उत्तर की ओर बढ़ता है, ठीक है, तो कहां पर पहुंचेगा? कर्क पर पहुंचेगा। यहां पर रेखा जो है कर्क है, नीचे की तरफ जो रेखा है वो मकर है, ठीक है, मकर है। तो जब यहां पर पहुंचता है तो कौन सी संक्रांति होती है? संक्रांति बोला जाता है हिंदी में उसे, तो कर्क संक्रांति होती है, ठीक है। जब वापस घूम कर आएगा तो कहां पर आएगा? देखो यहां से पहले सूर्य गया कहां पर? कर्क पर, फिर कर्क से वापस गया कहां पर? भूमध्य रेखा पर, भूमध्य रेखा से वापस कहां पर आया? मकर रेखा पर। तो यहां पर क्या होगी? मकर संक्रांति होगी, ठीक है, जो हाल ही में अभी गुजर के गई, ठीक है, मकर संक्रांति का समय गया, ठीक है। तो जो लगभग हमारे नक्षत्रों के हिसाब से अलग होता है और हमारी पृथ्वी की गति के हिसाब से अलग होता है। तो नक्षत्रों की गति के हिसाब से मकर संक्रांति हमारी चौदह जनवरी के आसपास और पंद्रह जनवरी के आसपास होती है मुहूर्त के हिसाब से, ठीक है। फिर से वापस कहाँ चले जाता है? विषुव पर चले जाता है। तो उन्हें इस चीज का ज्ञान था, मतलब क्या था कि पुराने समय से ही क्या चली आ रही थी, ये सब गाथाएं चली आ रही थी कि ये सब चीजें होती है। उसके अलावा, है ना, उसके अलावा सूर्य चंद्रमा की स्थिति बात करें, ठीक है, तो हमारे आगे हमको बताया गया कि सूर्य चंद्रमा की स्थिति के कारण क्या होते हैं, ग्रहण लगते हैं, है ना। सूर्य चंद्रमा की स्थिति के कारण क्या होते हैं, ग्रहण होते हैं। और रामायण और महाभारत, रामायण महाभारत जैसे ग्रंथ भी क्या करते हैं, इन चीजों का उल्लेख करते हैं कि क्या थे, क्या हुआ करता था उस समय, उस समय ग्रहण लगा करते थे, है ना, चीजों के ग्रहण लगा करते थे। आगे एक बात करें तो देखिए रामायण और महाभारत की बात करें तो रामायण और महाभारत में किसके बारे में, भूचाल, किसके चीज के बारे में बताए गए हैं, भूचाल और ज्वालामुखी। भूचाल और ज्वालामुखी के बारे में भी जानकारी कहां से मिलती है हमको, रामायण और महाभारत से भी भूचाल और किसके बारे में, ज्वालामुखी के बारे में जानकारी हमको यहां से मिलती है, ठीक है। ये कुछ ना कुछ श्लोकों में, कुछ सूक्तियों में यहाँ पर दिया हुआ है और उनके बारे में जानकारी है कि पृथ्वी ऐसे अंदर की तरफ से ऐसी उबलती है, ठीक है, और उसके अंदर क्या होता है, ज्वालामुखी बाहर की तरफ और निकलता है, ठीक है। या फिर ऐसा बताया गया कि देवी देव सॉरी देवी देवताओं का प्रकोप होता है तो उसके कारण क्या होती है, जमीन से ज्वाला निकलकर बाहर आती है, ठीक है। उसके अलावा आगे की बात करें तो ऋग्वेद और यजुर्वेद और वैदिक सभ्यता के आधार पर, वैदिक सभ्यता के आधार पर कौन आए, आर्य आए। वैदिक सभ्यता के आधार पर कौन आए, आर्य आए। उन्होंने भी यही प्रक्रिया को देखा होगा, उन्होंने भी यही प्रक्रिया को देखा होगा और इसी प्रक्रिया के आधार पर वो बताते हैं पृथ्वी का आंतरिक भाग कैसा है। सिर्फ प्रत्यक्षता के आधार पर उन्होंने जो देखा, ठीक है, तो आंतरिक भाग को वो क्या बताते हैं, तरल है।
आंतरिक भाग वो बताते हैं क्या? आर्य बताते हैं कि पृथ्वी का आंतरिक भाग तरल है, जो कि वर्तमान मान्यता और साइंटिफिक इन्वेंशन के आधार पर क्या है, सही है, है ना। वो क्या बताते हैं, ये चीज सही है क्योंकि पृथ्वी का जो सबसे आंतरिक भाग है वो कोर है, है ना, कोर बोल दो या क्रोड बोल दो, ठीक है। उसके बाद आ जाता है क्या, बाहरी क्रोड। तो बाहरी क्रोड कैसी अवस्था में है, तरल अवस्था में ही है, बाहरी क्रोड तरल अवस्था में है। लेकिन जो हम यहां पर बात करते हैं क्रस्ट और मेंटल के बीच में एक लेयर आती है, क्रस्ट और मेंटल के बीच में एक लेयर आती है जिसको हम बोलते हैं दुर्बल मंडल, दुर्बल मंडल। तो जो दुर्बल मंडल है किसके बीच में है ये, ये भूपर्पटी और मेंटल के बीच में, इन दोनों के बीच में जो व्यवस्था है वो क्या है, दुर्बल मंडल है। और दुर्बल मंडल कैसी अवस्था में, पिघली हुई अवस्था में है, पिघली हुई अवस्था या तरल अवस्था में है, जिस पर हमारी प्लेटें क्या करती है, खिसकाव करती है। प्लेटों का खिसकाव किस पर होता है, दुर्बल मंडल पर ही होता है। और आंतरिक सतह के बारे में जानकारी किन्होंने दी, ये आर्य ही बोलते हैं कि हमारी सतह कैसी थी, पिघली हुई थी, और उसी पर महाद्वीप क्या करते हैं, तैरते रहते हैं, ठीक है। अब पुराणों में ही बात की गई है, है ना, यहाँ पर और बात करें पुराणों में, पुराणों में क्या बोलते हैं कि पुराणों में यह बताया गया है कि पर्वत निर्माण, पुराणों में बताया पर्वत निर्माण की प्रक्रिया, ठीक है, पर्वत निर्माण की प्रक्रिया भी बताई गई है। पुराणों में बताते हैं कि पर्वतों का निर्माण कैसे हुआ, उस आधार पर पर्वतों के अन्य अन्य श्रेणियों के बारे में भी उल्लेख यहाँ पर हमको मिलता है। निरंतर उल्लेख ये करते रहते हैं और बताते रहते हैं, है ना, कि यहाँ पर ये चीज़ मिलती है। उसके अलावा यदि हम आगे बढ़ें तो मनुस्मृति, मनुस्मृति, ठीक है, मनुस्मृति क्या बताती है कि पृथ्वी की जो आयु है तो one point nine six nine six six अरब वर्ष, पृथ्वी की आयु कितनी है, 1.96 अरब है। ये पृथ्वी की उत्पत्ति के बारे में गणना की गई है। और अन्य ग्रंथ जो है वो भी लगभग 2 अरब के करीब, अन्य ग्रंथ भी क्या है, 2 अरब के करीब क्या बताते हैं, पृथ्वी की आयु के बारे में गणना वहां पर करते हैं, ठीक है। तो ग्रहों के बारे में भी जानकारी, आगे के बारे में क्या हो जाता है, आगे मनुस्मृति या फिर अन्य ग्रंथ जो बोले वो ग्रहों के बारे में भी जानकारी देते हैं, ग्रहों की जानकारी, है ना, ग्रहों की जानकारी। उसके अलावा ग्रहण, ग्रहण मैंने बताया कि रामायण में भी बताया गया है ग्रहण के बारे में, ठीक है। और इसका प्र-, ये किसका प्रकोप हुआ करता था, ये राहु और केतु का प्रकोप बताया जाता था उस समय। लेकिन अब हमारे सामने ये एकदम क्लियर है कि जब क्या हो जाएगा, क्या स्थिति बनती है, ये सूर्य है, ठीक है, बीच में आ जाता है चंद्रमा और पीछे आ जाती है पृथ्वी, तो जब चंद्रमा द्वारा चंद्रमा द्वारा सूर्य को ढक लिया जाता है, चंद्रमा द्वारा सूर्य को ढक लिया जाता है और पृथ्वी से वो दिखाई नहीं देता है, तो ये क्या कौन सा ग्रहण हो गया? ये सूर्य ग्रहण हो गया। जब चंद्रमा बीच में होगा और सूर्य ढक जाएगा तो हम इसको क्या बोलेंगे? सूर्य ग्रहण बोलेंगे। अब जब चंद्रमा पृथ्वी के पीछे होगा, चंद्रमा किस स्थिति में होगा? चंद्रमा पृथ्वी के पीछे होगा, ठीक है, और पृथ्वी की छाया जब चंद्रमा पर पड़ेगी मतलब चंद्रमा ढक गया। यदि चंद्रमा ढक गया तो ये कौन सी स्थिति हो गई? ये हमारा चंद्र ग्रहण हो गया, ठीक है। तो जो चीज छुप रही है या फिर ढक रही है, जो दिखाई नहीं दे रही है, वो ग्रहण होगा। यहां पर स्थिति क्या बन गई? यहां पर चंद्रमा अड़ने से क्या हो गया? बीच में अड़ गया, तो क्या नहीं दिखाई दे रहा है? सूर्य नहीं दिखाई दे रहा, तो सूर्य ग्रहण। और इधर की तरफ पृथ्वी बीच में अड़ गई तो क्या नहीं दिखाई दे रहा है? चंद्रमा नहीं दिखाई दे रहा, तो चंद्र ग्रहण, ठीक है। तो सिंपल सी कंडीशन को आप याद रखें। और इसके बारे में जानकारी हमको कहां से मिलती है? रामायण। रामायण में राहु केतु का प्रभाव भी बताया गया है कि रामायण में राहु केतु के प्रभाव के कारण ही क्या है, ऐसी स्थितियां बन जाती है जिससे सूर्य पर क्या लग जाता है? ग्रहण लग जाता है, ठीक है। उसके अलावा पुराणों में ही बताया गया है, पुराण बताते हैं कि <clears throat> ब्रह्मा जी ने ब्रह्मा जी ने पृथ्वी को क्या कर दिया? समतल कर दिया। पृथ्वी पहले कैसी थी? उबड़ खाबड़, बहुत ही अत्यंत उबड़ खाबड़ थी, और उसको समतल कर दिया। और उसी समतल भूमि पर सात महाद्वीप, पहले ही बता चुके थे, सात महाद्वीप, सात महाद्वीपों के बारे में यहाँ पर जानकारी हमारे कहाँ से मिलती है? पुराणों में। पुराने पुराणों में ये चीज़ें लिखी हुई है कि ब्रह्मा जी ने पृथ्वी को समतल करा और वहाँ पर निर्माण कर दिया किसका? सात महाद्वीपों का। तो सात महाद्वीपों का निर्माण और उनकी उत्पत्ति भी पहले ही बता चुके हैं, और उसके अलावा महासागर भी बताए हैं और महासागरों के बारे में भी बताया गया है, ठीक है। यदि हम सामवेद की बात करें, सामवेद, तो सामवेद में कितने महासागर बताए हैं? चार महासागरों के बारे में जानकारी मिलती है। और अन्य वेद, अन्य वेद और पुराण, है ना, कितने महासागरों के बारे में बात करते हैं? ये सात महासागरों के बारे में बात करते हैं, ठीक है। तो ये स्थितियां भी क्या है, ये प्रत्यक्षता के आधार पर लिखा हुआ है, जो आपको दिखाई दे रहा है। जैसे मैंने बोला कि नोट डाउन करो, तो आपको प्रत्यक्षतः जो चीजें दिखाई दे रही है वो चीज क्या कर लेंगे आप, नोट डाउन कर लेंगे। तो वही क्या हो गई, प्रत्यक्षता के आधार पर उन्होंने पूरे ग्रंथ लिखे और उसी से हमारा भूगोल वहां से निकल कर आया, ठीक है। तो कुछ नाम बताते हैं, जैसे पुराने गणितज्ञ हुए, वराहमिहिर हुए, आर्यभट्ट हुए, ब्रह्मगुप्त हुए, है ना, वराहमिहिर, आर्यभट्ट, और आर्यभट्ट हुए ब्रह्मगुप्त। ये सब क्या थे? ये सब गणितज्ञ थे उस समय के, गणितज्ञ थे और उन्होंने ही क्या करी, नक्षत्रों के बारे में जानकारी बताई। नक्षत्र, नक्षत्रों के बारे में जानकारी बताई कि नक्षत्र कैसे गति करते हैं और कितने समय अंतराल पर क्या हुआ, कितने समय अंतराल पर कोई सा नक्षत्र कहां पर होता है, जिससे हमारा ज्योतिष शास्त्र, ज्योतिष शास्त्र, ज्योतिष शास्त्र का निर्माण हुआ, है ना। यही गण गणना के आधार पर ही अब आप देखते हैं कि पूरे साल भर का पंचांग आपके सामने अवेलेबल होता है। पूरे पंचांग को आप देख सकते हैं और आप देख सकते हैं आगे ग्रहण कब लगने वाला है, है ना, आगे ग्रहण की स्थिति क्या होने वाली है, कब ग्रहण लगेगा आगे, ठीक है। फिर आप पंडित जी से पूछने जाते हैं शुभ मुहूर्त कौन से है, फिर आप पूछने जाते हैं इस बार दिवाली का मुहूर्त कब है, दिवाली कब है, दिवाली भी अलग अलग स्थितियों पर आती है, होली अलग अलग डेट्स पर आती है, हर त्यौहार हमारे अलग अलग तारीखों पर चल रहे होते हैं। तो हमको सीधे सीधे सिंपल, सिंपल सा पता है कि जो स्थिति आपके सामने है वो ग्रह नक्षत्रों के आधार पर है और हमारे ज्योतिष शास्त्र उसको पूरी तरीके से बताता है, ठीक है। तो ये किसके बारे में जानकारी निकली है, ये पूरी जानकारी उन्होंने किसके बारे में बताई कि हमारे हमको सौर मंडलीय स्थितियों के बारे में जानकारी थी तब भी, ठीक। आगे की बात करते हैं, अब उनको जानकारी थी किसकी, वायुमंडल की। वायुमंडल की जानकारी कहां से निकल कर आती है और वायुमंडल की जानकारी कैसे उन्हें प्राप्त हुई। सबसे पहले आपको तो पता ही है कि वायु के बारे में भी पता ही था, जैसे पवन पुत्र हनुमान हमारे हैं, ठीक है, तो वायु के बारे में जानकारी थी कि पवन पुत्र देवता पवन है, ठीक है, पवन देव है, ठीक है। <clears throat> तो पवन देवता के लिए हमारे पास बहुत सारी बातें आई है, है ना, और पुराणों में भी उसका उल्लेख करा है। तो मतलब कहाँ से आ रही है, पुराणों से। पुराणों से ये उल्लेख आ रहा है कि हमारे वायुमंडल का जो विस्तार है वो कहाँ तक है, बहुत दूर तक है, लेकिन उस समय कोई विस्तार के बारे में चर्चा नहीं हुई, है ना। तो वायुमंडल में उन्होंने बोला कि जो होते हैं क्या क्या होता है, वायु होती है, वायुमंडल के बारे में क्या बताया, वायु होती है, फिर बादल होते हैं, बादल होते हैं, वर्षा होती है। ये प्रमुख घटक उन्होंने क्या बोले, वायुमंडल के ये प्रमुख घटक है, ठीक है। तो आगे जाकर अन्य अन्य पुराणों में क्या होने लगा, अलग अलग प्रकार के बारे में जानकारी मिलने लगी, ठीक है। पुराणों में किसकी चर्चा की गई, पुराणों में वर्षा की चर्चा की गई, है ना, पुराणों में वर्षा की चर्चा की गई। वर्षा को उन्होंने बताया कि तीन प्रकार की वर्षा होती है, ठीक है, तीन प्रकार की वर्षा होती है और छह प्रकार की ऋतुएं होती है। कितने प्रकार की, छह प्रकार की ऋतुएं होती है, छह प्रकार की ऋतुएं होती है। और ऋतुओं के बारे में जानकारी हमको कहाँ से मिलती है? पुराणों में ये प्रत्यक्षतः एकदम सीधा सीधा लिखा हुआ है कि छह प्रकार की ऋतुएं होती है। उसके अलावा यदि हम बात करें तो रामायण में उल्लेख मिलता है हमको, रामायण में हमको उल्लेख मिलता है, वो बताते हैं तीन प्रकार के बादल होते हैं, तीन प्रकार के बादल होते हैं और उसके अलावा सात प्रकार की क्या होती है, वायु राशियां होती है। क्या होते हैं? तीन प्रकार के बादल होते हैं और सात प्रकार की वायु राशियां हमको यहाँ पर देखने को मिलती है, है ना। उसके अलावा भी बात करें, पवनों की चर्चा भी ऋग्वेद में की गई है, ठीक है। अर्थशास्त्र जो था किसका, अर्थशास्त्र जो कौटिल्य का लिखा है उसमें भी वर्षा के प्रकार बताए हैं, वर्षा के प्रकारों के बारे में बताया है, ठीक है। वर्षा का कृषि से संबंध बताया है, कृषि संबंध के बारे में बताया है कि वर्षा और कृषि का अत्यंत घनिष्ठ संबंध है, ठीक है। कृषि और वर्षा एक दूसरे पर लगभग आधारित ही है पूरी तरीके से, वर्षा होगी तो ही कृषि हो पाएगी। वर्षा के प्रकार भी किसमें बताए हुए हैं। उसके अलावा एक और महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है यहाँ पर, रेन गेज, रेन गेज वर्षा मापी यंत्र का भी जिक्र हुआ है कहाँ पर, अर्थशास्त्र में। अर्थशास्त्र में भी इसके बारे में, रेन गेज के बारे में जानकारी मिलती है। तो वेद पुराण है ना, हमारे वेद हो गए, पुराण हो गए, पुराने जो ज्ञाता हो गए, वो सभी क्या करते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में हमको पहले से ही बता गए कि ऐसा ऐसी चीज़ें होती है, ठीक है। वायुमंडल के बारे में उन्होंने इतनी सारी जानकारी हमको यहाँ पर बताई, <clears throat> ठीक है। ये तो था हमारा कौन सा, ये वायुमंडल की जानकारी हो गई। अब आ जाते हैं हम किसमें, जलमंडल। जलमंडल, जलमंडल के बारे में अब देखिए, पुराणों में यहाँ तक लिखा हुआ है, है ना। पुराणों में अभी जलमंडल के बारे में बताया, तो जलमंडल में कौन-कौन सी चीज़ों को समाहित कर रहे हैं वो, सबसे पहले क्या करते हैं, सागर, नदियाँ, नदियाँ, महासागर, सभी को सम्मिलित करके रखते हैं। सागर, नदियाँ, महासागर, इन सबको सभी को सम्मिलित रूप से क्या लेके आते हैं वो, ये बोलते हैं कि ये जलमंडल है, ठीक है। अब जलमंडल है तो उसमें सर्वाधिक मात्रा में क्या है, ऋग्वेद में बताया गया है, ऋग्वेद में नदियों का उल्लेख है। उसके अलावा अन्य पुराणों में, है ना, पुराणों के आधार पर मैंने बताया कि सात महासागर बताए हैं, सात महासागरों का उल्लेख करा हुआ है। जैसे सामवेद की बात करें, सामवेद की बात करें तो उसमें चार महासागर बताए हैं, चार महासागर बताए हैं, ठीक है। और पुराणों में सात महासागरों का ऐसा बड़ा सा उल्लेख मिलता है। ये किसमें बताए हुए हैं? ये सूक्त होने हैं, छोटे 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 सूक्त लिखे हुए हैं, जिसके अंदर महासागरों के बारे में बताया कि कुछ भी होगा तो ये बड़े महासागर क्या कर देंगे, उथल पुथल हो जाते हैं, ठीक है। और फिर उसके अलावा ज्वार भाटा, ज्वार भाटा, ज्वार भाटा का भी उल्लेख यहाँ पर मिलता है। ज्वार भाटा मतलब सामान्य समुद्र सतह से जल का ऊपर की ओर उठना, सामान्य समुद्र सतह से, एवरेज समुद्र सतह से क्या करना, जल का ऊपर उठना क्या कहलाता है, ज्वार, है ना, इसको बोलते हैं टाइड, ठीक है। और सामान्य समुद्र सतह से, ये सामू-, सामान्य समुद्र सतह ये रही, इससे यदि जल और नीचे चले जाएगा तो ये क्या कहलाता है, भाटा, है ना, जिसको एप कहा जाता है, ए डबल बी, ठीक है। तो टाइड एंड एप, ठीक है। तो ज्वार ऊपर उठना पानी का, सामान्य सतह से पानी का ऊपर उठना ज्वार कहलाता है, उससे नीचे जाना क्या कहलाता है, भाटा कहलाता है। इसको भी हम किसमें देखेंगे, जलवायु विज्ञान में देखेंगे, जब हम मानसून समझ रहे होंगे। मानसून समझने के पहले हमको इसका ज्ञान होना चाहिए। तो अब आपके पास क्या है, जो जब आप मेंस आंसर राइटिंग करेंगे, है ना, या फिर आप कोई सा भी आंसर बनाएंगे, कोई निबंध लिखेंगे, तो उसमें आपको बहुत सारी और नॉलेज मिल जाएगा कि किसके बारे में जानकारी कहाँ से निकल कर आई, है ना, किसके बारे में हमको महासागर कहाँ से आए, पुराणों में पहले ही बता चुके हैं। फिर उसके बाद वर्तमान स्थिति तक कैसे पहुँचे उसको भी मैं लेकर आऊँगा कि वर्तमान स्थिति में हम बाकी सब चीज़ों के बारे में क्या-क्या जानकारी मिलते हैं, ठीक है। उसके अलावा मूंगा चट्टाने, फिर मोतियों के बारे में जानकारी, ठीक है, फिर सामवेद, फिर ज्वार भाटा, इन सब के बारे में हमको पूर्ण रूप से जानकारी मिल जाती है वेद पुराणों से ही, ठीक है। ये तो हो गई हमारे जलमंडल। अब आ जाते हैं किसमें, भौगोलिक स्थिति। भौगोलिक स्थिति, भौगोलिक स्थिति को कुछ भागों में विभाजित करते हैं। जैसे सबसे पहले आते पर्वत, पर्वतों का विभाजन करते हैं। वो बोलते हैं कि एक विशाल पर्वत क्षेत्र था, एक विशाल पर्वत क्षेत्र था जो पामीर, ठीक है, या फिर मेरू के नाम से जाना गया, पामीर या फिर उसको बोला गया मेरू, ठीक है, पामीर या फिर मेरू नाम से जाना गया। उसी को क्या बोला गया, यही पर्वतों का आधार है और पर्वतीय गांठ है, यहीं से पर्वतों का निर्माण शुरू होता है। जैसे हम सही भी बोला गया है क्योंकि उन्होंने प्रत्यक्ष रूप से देखा, सभी चीज को प्रत्यक्ष देखेंगे तो ही आगे की तरफ बात चलेगी। यहां पर देखें तो इस तरफ क्या आ जाता है, हिमालय आ जाता है, ठीक है। फिर इधर देखें तो कौन आ जाता है, काराकोरम आ जाता है, है ना, काराकोरम आ जाता है। फिर काराकोरम के बाद लद्दाख आ जाती है, फिर यहाँ से जास्कर आ जाती है, फिर यहाँ पर आगे कैलाश आ जाती है, ठीक है, लद्दाख, जास्कर, कैलाश, काराकोरम, ठीक है। ऊपर की तरफ देखें तो कुनलुन शान, कुनलुन शान, फिर तियन शान, कुनलुन शान, तियन शान, नान शान, वो चाइना के पर्वत निकल के आ जाते हैं। फिर इस तरफ आ जाता है हिंदू कुश, हिंदू कुश पर्वत, ये भी आपने देखा है, इतिहास भी इसके बारे में जानकारी देता है, हिंदू कुश पर्वत हो गया, ठीक है। यहाँ पर पाकिस्तान वाली सॉल्ट रेंज आ जाती है, है ना, पाकिस्तान में जो जा रही है वो सॉल्ट रेंज आ जाती है। तो यही बात बोली गई कि जो प्रमुख क्षेत्र है वो क्या है, पामीर है। प्रमुख क्षेत्र जो दिखाई दिया वो क्या है, पामीर है। और पामीर से ही क्या निकल के आए हैं, बहुत सारे क्षेत्र अलग-अलग तरफ के निकल के आए हैं और यही हमारे क्या है, पर्वतों के बारे में जानकारी हो जाती है। तो उन्होंने पर्वतों के प्रकार बताए कि पांच प्रकार के पर्वत होते हैं। पर्वतों के बारे में जानकारी बताई, वो पांच प्रकार के पर्वत होते हैं, उनका क्लासिफिकेशन अलग था। हमारा क्लासिफिकेशन क्या है वर्तमान का अलग है, हम अलग-अलग चीज़ों के बारे में अलग तरीके से देखेंगे, उनका क्लासिफिकेशन अलग था, हमारा अलग है, ठीक है। तो पर्वतों के उन्होंने पांच प्रकार बताए, लेकिन हमारे पास पर्वत के और भी अन्य प्रकार भी है। बेसिक रूप से मैं आपको जब बेसिकली बताऊंगा कि कौन-कौन से पर्वतों के पांच प्रकार बताए। उसके अलावा भी उन्होंने बताया कि विंध्य पर्वत है ना, विंध्य पर्वत के बारे में भी बताया है, कुछ लेखों में सतपुड़ा के बारे में भी है। फिर उसके बाद हमारे यहाँ पर पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट के बारे में भी जानकारी। ये है पश्चिमी घाट, ये है पूर्वी घाट, ये है हमारा विंध्याचल और ये है सतपुड़ा। इनके बारे में फिर इधर आ जाता है हमारा हिमालय, हिमालय के बारे में भी जानकारी है। तो इन सभी पर्वतों के बारे में क्या है जानकारी दी हुई है। इसको सह्याद्री भी बोला गया है, है ना, सह्याद्री, है ना, सह्याद्री के नाम से भी जान रहे हैं उसके अंदर किसमें, वेद पुराणों में। और सह्याद्री तो इसको बोला ही गया है, किसको, पश्चिमी घाट को, उत्तरी सह्याद्री, मध्य सह्याद्री और दक्षिण सह्याद्री। तो पश्चिमी घाट को सह्याद्री के नाम से भी जानते हैं, पश्चिमी घाट या फिर पश्चिमी पर्वतीय प्रदेश। विंध्याचल के बारे में भी वहां पर जानकारी दी हुई है, ठीक है। पर्वतों के साथ में ही, पर्वतों के साथ में ही बात करें तो पठारों का भी उल्लेख है, पठार भी बताए गए, ऊंचे प्रदेश, पठारों को ऊंचे प्रदेशों के रूप में बताए गए हैं। मैदानों का भी उल्लेख है, वहां पर मैदान भी बताए गए हैं। मैदान, तो मैदान अल्टीमेटली कौन से क्षेत्र थे, कृषि क्षेत्र। मैदान क्या थे, कृषि क्षेत्र थे। यहाँ पर कृषि की जाती थी अत्यंत रूप से, अच्छे रूप से कृषि यहाँ पर की जाती थी। तो मैदान हमारे कौन से हो गए, कृषि क्षेत्र हो गए, ठीक है। अब उसके अलावा जो जिक्र था जो महत्वपूर्ण है वो क्या है, वो नदियां हैं। महत्वपूर्ण जो हिस्सा है वो क्या है, नदियां हैं। नदियों का उल्लेख हमारे सभी तरीके से करा हुआ है, है ना। ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, पुराण, पुराण, महाभारत, रामायण, सभी में क्या करा है, निरंतर उल्लेख मिलता है आपको अलग-अलग नदियों का। हर क्षेत्र में अलग-अलग प्रकार के, जैसे रामायण में बताया सरयू नदी के बारे में उल्लेख, वेद पुराणों में बताया गया है पामीर ही वो स्थल है जहाँ से जो पर्वतीय श्रृंखलाएं निकलती है वहीं से अलग-अलग नदियों का उद्गम होता है। बोला यहाँ से गंगा नदी का उद्गम हो रहा है, यहाँ से सतलज है, यहाँ से यमुना है, यमुना है, इधर सतलज आ जाती है। सतलज का तो उल्लेख उसमें जहाँ तक नहीं मिलता है, यहाँ से हम उसका बताते हैं हिमालय से सिंधु का, ऐसा सिंधु नदी का, सिंधु का भी उल्लेख मिलता है। उसके अलावा ये दक्षिण भारत में भी गोदावरी, कृष्णा, कावेरी के बारे में भी बताते हैं। दक्षिण भारत की गोदावरी, कृष्णा, कावेरी नदियों के बारे में भी यहाँ पर हमको पूर्ण उल्लेख किसमें मिल रहा है, ग्रंथों में मिल रहा है और अदर अन्य ग्रंथों में भी मिलता है। जैसे, अ, दक्षिण भारत के इतिहास के में चलें, दक्षिण भारत के इतिहास में कावेरी नदी वाला स्थल जो है वो बहुत महत्वपूर्ण है, गोदावरी नदी वाला स्थल जो है वो बहुत महत्वपूर्ण है ना, हमारे सामने निकल के आता है। तो नदियों का उल्लेख भी बहुत अच्छे से यहाँ पर किया गया है। पर्वत भी बड़ा बताए हैं, पांच प्रकार के पर्वत, पामीर को पर्वतीय गांठ बोला हुआ है, नदियां वेदों में, उपनिषदों में, सभी में बताई गई है। ठीक है, मार्कंडेय पुराण में है ना, किसमें, मार्कंडेय पुराण, मार्कंडेय पुराण सबसे विस्तृत उल्लेख मिलता है किसका, नदियों का। नदियों का सबसे विस्तृत उल्लेख ऋग्वेद और अन्य ग्रंथों के अलावा सबसे अच्छा उल्लेख कहाँ पर मिल रहा है, मार्कंडेय पुराण में। इसमें पर्वतों के बारे में बताया है, नदियों के बारे में भी बताया हुआ है। तो नदियों का सर्वाधिक उल्लेख और सबसे अच्छा उल्लेख हमको कहाँ पर मिलता है, मार्कंडेय पुराण में पूरा उल्लेख मिलता है। और इसी में नदियों के नाम दिए हुए, गंगा, गंगा हो गई, ब्रह्मपुत्र हो गई, सिंधु हो गई, फिर गोदावरी हो गई, कृष्णा हो गई, कावेरी हो गई। ठीक है, इन सभी नदियों के बारे में भी उल्लेख यहीं पर हमको मिल रहा है। ठीक है, तो इसके अलावा जो जानकारी मिलती है हमको किसकी मिलती है, मार्कंडेय पुराण से ही वनस्पति की जानकारी मिलती है, है ना। अगला छोटा सा हिस्सा है वनस्पति। वनस्पति, वनस्पति की भी जानकारी कहाँ से मिलती है, मार्कंडेय पुराण से मिलती है। और वनस्पति को भी किस आधार पर विभाजित करा हुआ है, क्षेत्रों के आधार पर, वर्षा के आधार पर, वर्षा और क्षेत्र, वर्षा और क्षेत्र के आधार पर विभाजित करा हुआ है। किस क्षेत्र में कैसी वर्षा होती है, है ना, उस आधार पर वहाँ पर कटीली झाड़ियाँ और, अ, अच्छे खासे वन या फिर कम वन दिखाई दे रहे हैं, पर्वतीय क्षेत्र में वन दिखाई दे रहे हैं, सबकी विशेषता अलग-अलग दिखाई दे रही है। तो वो किसमें बताया हुआ है, मार्कंडेय पुराण में बहुत अच्छे से इसको, अ, समाहित करा हुआ है और बहुत अच्छे से यहाँ पर बताया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर, यहाँ तक हो गई हमारी क्या, नदियाँ, नदियों वाला क्षेत्र बताया है। अब उसके अलावा मानव भूगोल के बारे में भी जानकारी मिलती है। मानव भूगोल, मानव भूगोल मतलब मानव के बारे में जानकारी, जैसे हम जनगणना करते हैं, है ना, जनगणना करते हैं तो हमको भी उसमें पता है कि कि व्यक्तियों की काउंटिंग की जा रही है, है ना। फिर उसके बाद देखा जा रहा है कि कितनी जाति के लोग कितने रहते हैं, है ना। उसके बाद देखा जा रहा है कि कहाँ पर कितने लोग रहते हैं, किस क्षेत्र में कितने लोग रहते हैं, सभी के बारे में जानकारी मिल रही है। तो यही क्या है हमारा, यही तो है मानव भूगोल। मानव भूगोल के बारे में बताया हुआ है। तो प्राचीन काल में, है ना, और ऋग्वैदिक काल में और उत्तर वैदिक काल के समय, है ना, हमें पांच प्रकार के लोगों के बारे में जानकारी मिलती है। पांच प्रकार, है ना, किसमें बताया हुआ है? ऋग्वेद में। ऋग्वेद बताते हैं कि कितने प्रकार के लोग हुआ करते थे, पांच प्रकार के लोग हुआ करते थे, ठीक है। उसके अलावा हमको वर्ण व्यवस्था के बारे में भी पता चलता है, वर्ण, वर्ण व्यवस्था, ठीक है, धार्मिक, धार्मिक व्यवस्था, वर्ण व्यवस्था, धार्मिक व्यवस्था के आधार पर भी आ, समाज क्या हुआ था, समाज जो था वो हमारा विभाजित था। जैसे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ठीक है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्रों में क्या था, विभाजित था हमारा समाज। और ये किसमें बताया है, वाजसेयी, वाजसेयी संहिता, वाजसेयी संहिता में बताया हुआ है कि हमारा जो समाज था वो किसमें बटा हुआ था, वर्ण व्यवस्था में बटा हुआ था, जिसमें ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र भी बताए हैं। उसके अलावा जो हमारे ऋग्वेद है इसमें जो लोगों के बारे में बताया तो सामान्य राक्षसों के बारे में भी उल्लेख मिलता है, है ना। ऋग्वेद में राक्षसों के बारे में देव है, राक्षस है, सामान्य पुरुष है, सामान्य पुरुष है, स्त्रियां हैं, सभी के बारे में उल्लेख यहाँ पर निरंतरता से हमको मिलता रहता है, ठीक है। <clears throat> उसके अलावा यदि बात करें रामायण में, है ना, रामायण में भी बताया हुआ है, रामायण, महाभारत, रामायण और महाभारत में आदिम जातियों के बारे में भी, आदिम जातियां, जैसे हम जनजातियां देखते हैं वैसे आदिम जातियों के बारे में भी यहाँ पर निरंतर उल्लेख मिलता है, किसमें, रामायण और महाभारत में। उसके अलावा कौटिल्य के अर्थशास्त्र में भी जाति व्यवस्था बताई हुई है। उसके अलावा हमारे और भी बहुत सारे पुराने प्राचीन ग्रंथ भी है, मध्यकालीन ग्रंथ भी है, है ना। उसमें अलग-अलग भिन्न-भिन्न समाज के बारे में और भिन्न-भिन्न तबकों के बारे में बताई, बात बताई गई है कि कुछ लोग उच्च, उच्च तबके पर थे, कुछ लोग निम्न तबके पर, और निम्न तबके में भी इतने निम्न पर थे कि उन्हें जो गांव रहता था या फिर जिला रहता था उससे ही बाहर रखा जाता था। उनका छोटा सा अलग हिस्सा ही था कि ये यहीं रहेंगे, है ना, बहिष्कृत भी बोला जा सकता है कि बहिष्कृत लोगों के बारे में भी यहाँ पर बताया हुआ है। तो हमारे इसमें क्या मिलता है, हमको जननांकीय हमको भी संकेत मिलते हैं। जैसे हम <clears throat> वर्तमान स्थिति तक पहुँचे तो वर्तमान स्थिति में लॉर्ड मेयो के शासनकाल में, है ना, हमारी जनगणना शुरू हुई। फिर उसके बाद आगे की तरफ बढ़ते चले तो फिर कॉर्नवालिस आए, सॉरी मेयो के शासनकाल में हुई। फिर उसके अलावा रिपन ने भी करवाई जनगणना। फिर उसके अलावा आगे निरंतर हमारी जनगणना निरंतर चलती रही, है ना, जनगणना निरंतर चलती रही, जिससे हमको जननांकीय डाटा यहाँ पर निरंतर मिलता रहा, ठीक है। फिर उसके अलावा बात करें तो मनु, मनुस्मृति में भी, है ना, मनु का धर्मशास्त्र, मनु का धर्मशास्त्र, मनु के धर्मशास्त्र में भी सामाजिक स्थिति के बारे में वर्णन मिलता है। सामाजिक स्थिति के अलावा यहाँ पर मिलते हैं विवाह, विवाह के अलग-अलग प्रकार हैं, लगभग आठ प्रकार के अलग-अलग प्रकार के विवाह वहाँ पर बताए हुए हैं। और भी और जानकारी हमको मिलती है अन्य पुराणों से। यदि हम अब देखें आर्थिक स्थिति, आर्थिक के बारे में बात करें, आर्थिक स्थिति के बारे में बात करें तो आर्थिक स्थिति का प्रमुख स्रोत जो था उस समय कृषि हुआ करता था, और कृषि आधारित थी किस पर? वर्षा पर। तो वर्षा के बारे में महत्वपूर्ण उल्लेख हमें मिलता है ग्रंथों में, ठीक है। ग्रंथों में आपको पहले ही पता है कि हमारे जो ग्रंथों में उल्लेख मिले तो वहाँ पर हमको सिम-, सिंपल सीधे सीधे जानकारी मिलती है कि कृषि प्रधान अर्थव्यवस्था थी, उद्योग धंधे इतने ज़्यादा विकसित नहीं थे, लेकिन उद्योगों के बारे में बताया, जैसे रथ निर्माण उद्योग हो गया, अन्य उद्योग हो गए, ठीक है। कृषि भी वर्षा पर आधारित है, ठीक है। जलवायु परिवर्तन यहाँ पर होता है, तो यहाँ पर भी चार, चार छः प्रकार के मौसमों के बारे में बताया हुआ है जिसमें कृषि करना उपयुक्त हुआ करता था, है ना। कृषि जोतों के बारे में बताया हुआ है, है ना, कृषि जोत, कृषि जोत के बारे में बताया हुआ है। कृषि भूमि, है ना, कृषि जोत के आधार पर भूमि को अलग-अलग तीन वर्गों में विभाजित करा हुआ है। ऐसी भूमि जिस पर कृषि नहीं की जा सकती है, क्यों? क्योंकि वहां पर बाढ़ का खतरा अत्यधिक है, जैसे नदियों के किनारे, ठीक है। ऐसी भूमि जिसके ऊपर क्या क्या किया जा सकता है, कृषि की जा सकती है, है ना, तो कृषि हर भूमि हो जाती है वो, ठीक है, जिस पर पूरी तरीके से कृषि। और एक भूमि ऐसी होती है जो क्या होती है, है ना, ऊसर नाम से भी यहाँ पर बताया है, ऐसी भूमियां जो होती है जिस पर कम कृषि की जा, जा पा रही है, ठीक है। ऐसे तीन चार प्रकार के यहाँ पर क्या है, भूमि का उल्लेख है। फिर राजा, राजकीय भूमि और दूसरी भूमि और, और भी बहुत सारे वर्णन यहाँ पर हमको मिलते हैं, ठीक है। ऋग्वेद में हमको खेत जोतने के बारे में जानकारी मिलती है। कृषि का वर्णन कहाँ से मिलता है? सामवेद से, है ना। सामवेद से हमको क्या मिलता है? कृषि का वर्णन, कृषि का वर्णन जो मिलता है हमको मिलता है सामवेद से, ठीक है। और ऋग्वेद में, ऋग्वेद बताते हैं कि क्या किया जाए, कृषि की जाए, कृषि की शुरुआत की जाए और खेतों को जोता जाए। कि खेतों को जोतने का वर्णन हमारा कहाँ से मिल रहा है, हमको ऋग्वेद से ही मिलता है कि खेतों को जोता जाए, इसकी जानकारी मिलती है। उसके अलावा पतंजलि के महाभाष्य में, पतंजलि के महाभाष्य, पतंजलि का जो महाभाष्य था, महाभाष्य में बताया गया है कि कैसे फसल लगाई जाए, बीजों को कैसे रोपा जाए और फसल कैसे लगाई जाए, सभी के बारे में जानकारी हमको यहाँ से पतंजलि के महाभाष्य से भी मिल रही है। ठीक, उसके अलावा उद्योग धंधे बात करें तो उद्योग धंधे उस समय इतने ज़्यादा विकसित नहीं थे, सामान्य थे, ठीक है। उद्योग विदेशों से भी हुआ करते थे, है ना, विदेशों से भी यहाँ पर उद्योग हुआ करते थे। जनजातीय क्षेत्र के बारे में बात करें तो इसके पहले जो हमने मानव भूगोल के बारे में बात करी तो मानव भूगोल में विदेशी जातियों के बारे में भी बताया गया है। विदेश से व्यापार होता तो विदेशी जातियों के बारे में भी यहाँ पर उल्लेख मिलता है, जैसे यवन, ठीक है, यवन भारत आए थे, गौर भारत आए थे, यवन, गौर, चोल, ठीक है, ये सब क्या है, विदेशी जातियों के बारे में भी और नाम यहाँ पर मिलते हैं, थोड़े बहुत और नाम है, है ना, ये भी मिलते हैं। मतलब विदेशों से हमारा व्यापार निरंतरता से चल रहा था, ठीक है, तो निरंतरता भी बताते हैं, है ना। तो ये हो जाता है हमारा क्या, पूरी तरीके से, है ना, पुराना इतिहास कि कहाँ से निकल के आया। आर्थिक में एक और चीज आ जाती है, परिवहन। परिवहन, परिवहन के बारे में भी हमको जानकारी मिलती है। उद्योगों को भी यहीं पर बताया गया है, ठीक है। कृषि, कृषि की पद्धतियां भी इसी में बताई गई, कृषि पद्धतियां कौन-कौन सी, कैसी कैसी, कहाँ पर होगी, ठीक है। उसके अलावा हमें भूमि, भूमि सुधार, भूमि सुधार की भी जानकारी आगे की तरफ हमको मिलेगी, जिससे क्या हो, कृषि की कृषि क्या हो, निरंतरता से बढ़ती जाए, उसके बारे में भी हमको जानकारी मिलेगी, ठीक। और फिर भवन निर्माण, भवन निर्माण, भवन निर्माण की भी जानकारी हमको यहाँ पर मिलती है। और फिर राजनीतिक स्थिति, ठीक है, राजनीतिक स्थिति का मतलब क्या होता है, राजनीतिक स्थिति का मतलब होता है एक राज्य है, एक राज्य है, इसी को हम अभी वर्तमान में बोलते हैं एक देश, ठीक है। देश बटा होता है छोटे-छोटे अन्य राज्यों में, अन्य राज्यों में उस समय इसे बोला जाता था, पुराने समय में इन्हें जिला बोला जाता था, जिला, जिले से फिर क्या आते हैं, सूबे, सूबे, फिर क्या हो जाते हैं ग्राम, ग्राम व्यवस्था यहाँ पर हमको मिलती है। ग्राम व्यवस्था से फिर और छोटे छोटे और क्या मिलते हैं, कुटुंब मिलते हैं। ग्राम हो गए, फिर क्या हो गए, कुटुंब हो गए। तो ऐसे ही राजनीतिक व्यवस्था भी मिलती है। इस व्यवस्था के आधार पर ही हमारा क्या चला आ रहा है, पूरा भूगोल चला आ रहा है। ठीक है, तो हमने भूगोल के बारे में सब कुछ देखा कि भूगोल हमारा शुरू कहाँ से हुआ, है ना। हमने सबसे पहले बताया कि उन्हें वायुमंडल के बारे में, सॉरी मनुस्मृति और इन सब में जानकारी मिल रही किसकी, हमारी सौरमंडल की। सौरमंडल में पूरी जानकारी मिल गई, सूर्य चंद्रमा पृथ्वी सबके बारे में। ठीक, उसके अलावा और भी ये सब चीज़ें बताई, पुराणों में कैसे कैसे किन किन चीज़ों के बारे में बताया, सामवेद में कितने सागर बताए हैं, महासागर कितने बताए हैं, है ना, सभी भौगोलिक स्थिति, वायुमंडल के बारे में जानकारी, छह प्रकार की ऋतुएं वहाँ पर बता दी, वायुमंडल की जानकारी, सागर समुद्र, ठीक है, ज्वार भाटा उसमें बताया, रामायण में भी ज्वार भाटे का उल्लेख मिलता है, ग्रहण का उल्लेख मिलता है। ठीक है, भौगोलिक स्थिति में पर्वतों के बारे में जानकारी मिली, पामीर यहाँ पर प्रमुख पर्वत क्षेत्र था जो वर्तमान में भी प्रमुख है, है ना, जो चीज़ें प्रत्यक्ष उन्हें देखने को मिली वही सब चीज़ें यहाँ पर है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर मानव भूगोल में भी उन्होंने बताया कि आदिम जातियाँ भी है, विदेशी जातियाँ भी है और लोकल यहाँ पर जो लोग रहते हैं वो भी है और आर्य भी यहाँ पर है। तो हम इसको वर्तमान में कैसे डिवाइड करते हैं कि हम यहाँ पर बोलते हैं ऑस्ट्रियोलाइट, ऑस्ट्रियोलाइट, प्रोटो ऑस्ट्रियोलाइट, ऑस्ट्रियोलाइट होती है पहली, फिर आती है प्रोटो ऑस्ट्रेलियाइट, प्रोटो ऑस्ट्रेलियाइट, फिर आती है द्रविडियन, द्रविडियन यहाँ पर आ जाती है। तो जो यूरोप साइड से आए वो द्रविडियन हुए, ऑस्ट्रेलियाइट दक्षिणी क्षेत्र में हमको मिलते हैं, मध्य में मिलते हैं। ठीक है, फिर मंगोलाइट, मंगोलाइट, ठीक है, तो अलग-अलग प्रकार की जातियों के बारे में हम वर्तमान उल्लेख में बताते हैं, लेकिन ये पुराने समय से ही हमारे सामने मौजूद है। ठीक है, तो ये था हमारा क्या, प्राचीन काल से वर्तमान काल तक हमारा भारत और उसमें भूगोल, भारत का भूगोल। ठीक है, तो इसमें आपको जानकारी मिल गई। अब हम शुरू करेंगे अगला जो पड़ाव था हमारा, जो सबसे बड़ा पड़ाव होगा, है ना, उस पड़ाव को पार करने में थोड़ा समय लगेगा, है ना, तो पेशेंस बनाकर आराम से देखते चले चीज़ों को। बहुत सारी चीज़ें स्टैटिक होगी, बहुत ज़्यादा ज्ञानवर्धक होगी, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से तो मतलब क्या ही बोलो, इसमें से एग्जाम में से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। इवन if यहाँ पर आप जितना भी मैं बताऊंगा उसमें से UPSC में भी क्वेश्चन देखे जा सकते हैं, UPSC में भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। UPPCS, UPPCS, MPPSC, MPPSC, SSC, ये सब बहुत अच्छे क्वेश्चन पूछने वाले सेक्शन है ना। इनमें सभी जगह पर क्वेश्चन, राजस्थान पीएससी, छत्तीसगढ़ पीएससी, सब जगह क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं भूगोल से। तो हम यहाँ पर पूरा संपूर्ण भूगोल कवर करेंगे, कोई सिलेबस बेस नहीं है, किसी प्रकार का बेस नहीं है। यहाँ पर आपको भूगोल पढ़ना है, मैं पूरा भूगोल आपको पढ़ाऊंगा, विश्व भूगोल, ठीक है, भारत का भूगोल और सभी प्रकार का भूगोल। उसमें जैसे जैसे बीच बीच में शब्दावलियां आती जाएगी, शब्दावलियों को भी सबसे ज़्यादा समझाऊंगा। जैसे प्री में ही क्वेश्चन बन जाता है, इनमें से कौन सा नवीन वलित पर्वत है, ठीक है, कौन सा नवीन बनित पर्वत है, या फिर इनमें से कौन सा खंड पर्वत है, इनमें से कौन सा पर्वत सबसे प्राचीन है, कौन सा भूखंड सबसे प्राचीन है, इन सभी की जानकारी मैं आपको दूंगा। यहाँ पर निरंतरता से पढ़ते रहिए, जो मैं समझा रहा हूँ उसको पढ़िए, वैसा ही पढ़िए, ज़्यादा मत घुसिए, है ना। अभी क्या स्थिति चल रही है, जितने नोट्स मिल रहे हैं उतने में पढ़ डालो, जितने नोट्स मिल रहे हैं, पांच नोट्स मिल गए ज्योग्राफी के पांचों पढ़ डाले, उसमें पूरा घुस गए। अरे आपको मतलब यहाँ पर ज्ञानी नहीं बनना है, आपको वराहमिहिर आर्यभट्ट नहीं बनना है। आपको क्या करना है, एग्जाम निकालनी है, एग्जाम के लिए नॉलेज है और नॉलेज सफिशिएंट और एकदम स्ट्रेट रखें, उससे आप क्वेश्चन सॉल्व कर जाएंगे। ज़्यादा घुसने से भी मतलब नहीं है, है ना, क्योंकि सिलेबस अब एकदम क्लियर हो चुका है हर एग्जाम का, तो वहीं पर हमको एग्जाम के बेस पर ही चलना है। तो हम उसी को बेस बनाते हुए GEOGRAPHY का सिलेबस, भूगोल का सिलेबस एकदम सिंपल चलाएंगे। उसमें हम शुरू करेंगे। सबसे पहले तो हमारा टारगेट है भारत का भूगोल कंप्लीट करना, तो हम भारत के भूगोल से शुरू करेंगे, फिर हम विश्व के भूगोल पर आएंगे, ठीक, फिर उसके बाद हम किस में आ जाएंगे, मानचित्रण में आएंगे अंतिम रूप से, ठीक है। तो चलिए आज के सेशन में इतना ही। मैं अंकित बिंझवा आपका स्वागत करता हूं इस लेक्चर में। निरंतरता से देखिए और कंटिन्यू बने रहिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद।